हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Study Hard पर। आज के इस वीडियो में मैं कुछ पढ़ाने नहीं जा रहा हूँ। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ उस पुस्तक की सीरीज़ के बारे में जो मैंने पढ़ के ख़त्म की है और मेरे लिए ये किसी अचीवमेंट से कम नहीं है। और अगर आप भी ऐसा करते हैं तो आपको भी एक अचीवमेंट का एहसास होगा, आपको लगेगा कि आपने कुछ हासिल किया है, ज्ञान के नज़रिए से भी हासिल किया है। और क्योंकि ये आठ किताबों की सीरीज़ है, आठ मोटी-मोटी किताबें हैं, तो जब आप आठ किताबें पढ़ के ख़त्म करते हैं तो आपको अपने ऊपर गर्व महसूस होता है कि आपने ये काम किया। तो इसके विषय में मैं बात करूंगा, थोड़ी सी रूपरेखा बता देता हूं आपको। ये किताब mahabharata से संबंधित है और इसको कथात्मक रूप दिया है इसके लेखक ने और इसके आठ भाग हैं। आपको मैं ये किताब दिखा देता हूँ। इस किताब का नाम या किताब की सीरीज़ का नाम है mahasamar. इसके आठ भाग हैं। इसके लेखक हैं Narendra Kohli, जिनका फ़ोटो पीछे बना हुआ है, और आठ पार्ट के अलग-अलग नाम दिए हुए हैं। मैं आपको नाम पढ़ के बता देता हूँ और साथ ही साथ पुस्तक दिखा भी देता हूँ। पहला पार्ट है बंधन। इस तरह से इन्होंने इसके ऊपर नंबरिंग भी की हुई है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ऐसे यहाँ पर वन लिखा हुआ है, इसी तरह से one two three four five six seven eight करके लिखा हुआ है। तो mahasamar बाय Narendra Kohli का पार्ट वन, इसका टाइटल है बंधन। एक किताब हो गई। दूसरी किताब mahasamar पार्ट टू, जिसका नाम है अधिकार। तीसरी किताब जिसका टाइटल है कर्म। चौथी जिसका टाइटल है धर्म। पांचवी जिसका टाइटल है अंतराल। छठी किताब मैंने अभी किसी को पढ़ने के लिए दी हुई है, यानी कोई और भी इससे ज्ञान अर्जित कर रहा है, मैं उसका टाइटल बता देता हूँ। छठी किताब का टाइटल है प्रच्छन्न। सातवीं किताब जिसका नाम है प्रत्यक्ष, और आठवीं किताब जिसका नाम है निर्बंध। तो ये आठ किताबों की सीरीज़ है जिसको मैंने पढ़ के ख़त्म किया। किताबों का साइज़ आपने देखा होगा, अच्छा खासा मोटा किताबों का साइज़ है। पेज की बात करूं तो लगभग साढ़े पाँच सौ पेज की हर एक किताब है। और इनके मूल्य की बात करें तो मैंने जब इसको ख़रीदा था तो एक किताब लगभग साढ़े पाँच सौ के आसपास मिल रही थी, जिसमें दस परसेंट का या फिर आप कहें आठ दस परसेंट का डिस्काउंट दे देते थे कहने पर, अदरवाइज़ ये साढ़े पाँच सौ की एक किताब थी। लेकिन आज जब आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस किताब का मूल्य बढ़ चुका है क्योंकि इसके नए एडिशन आ चुके हैं। तो अब आपको एक किताब सात सौ से लेकर नौ सौ रुपये तक मिलेगी।
ठीक है, तो इसको आप खरीद सकते हैं। जब मैंने इसको ख़रीदा था तो ये साढ़े तीन हज़ार के आसपास, एक्यूरेट मुझे नहीं पता मैंने कितने दिए थे क्योंकि कई महीने हो गए इसको ख़रीदे हुए, तो साढ़े तीन हज़ार के आसपास का ये पूरा का पूरा सेट मिला था। मेरे पास ये हार्ड कवर है आ, क्योंकि मुझे किताबें कलेक्ट करने का शौक़ है और हार्ड कवर क्योंकि लॉन्ग लास्टिंग होती हैं तो मैं हार्ड कवर प्रेफर करता हूँ ख़रीदने के लिए ताकि कलेक्ट कर सकूँ। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप इस किताब का पेपर बैग भी खरीद सकते हैं, लेकिन उसके और इसके मूल्य में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। आ, अगर आप कहेंगे तो सौ रुपये के आसपास का अंतर है। तो अगर आप आठ किताबों का सेट खरीद ही रहे हैं तो बेहतर है कि आप हार्ड कवर खरीदें। और हार्ड कवर और पेपर बैग के साथ साथ इसका एक डीलक्स एडिशन भी पब्लिश किया गया था, जो कि अब मार्केट में मैं जब गया था ख़रीदने तब तो नहीं था, अब आ गया हो तो आप चेक कर सकते हो। फ़िलहाल उस समय ये सोल्ड आउट हो चुका था। तो तीन इसके संस्करण बोलेंगे या तीन तरह की कैटेगरीज में ये आती है, हार्ड कवर और पेपर बैग, और जो डीलक्स एडिशन है उसमें किताब का साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर दिया गया है, हालांकि वो भी हार्ड कवर ही होती है। तो ये है Narendra Kohli द्वारा लिखित mahasamar की आठ किताबें। अब मैं आपको बता दूं कि इन किताबों में है क्या, या फिर मुझे इसको पढ़ के कैसा लगा। एक तरह से आप कह सकते हैं कि मैं किताबों की समीक्षा कर रहा हूं, हालांकि मैं इस काबिल नहीं हूं कि इसकी समीक्षा कर सकूं, और एक बार में इन आठ किताबों को पढ़ लेना और पूरी तरह से समझ लेना भी संभव नहीं है। तो इन किताबों की बात करें तो ये mahabharata है पूरी, और इसको कथात्मक तरीके से लिखा है Narendra Kohli जी ने, ताकि एक आम जनमानस इसको पढ़ सके आसानी से, क्योंकि mahabharata ओरिजिनल पढ़ना सबके बस की बात नहीं है, टू बी फ्रैंक। तो ये एक अच्छा ज़रिया प्रदान किया है Narendra Kohli जी ने कि इसको हिंदी में लिखा है, और कथात्मक रूप देने के अलावा जिस तरह से लिखा गया है, बहुत ज़्यादा क्लिष्ट हिंदी का प्रयोग नहीं किया गया है। एक ऐसी भाषा में लिखा गया है, ऐसे शब्दों का चयन किया गया है जिसको एक आम जनमानस आसानी से समझ सके। हालांकि इसमें हिंदी के कुछ ऐसे शब्द हैं जो mahabharata काल के समय में प्रयोग किए जाते थे, अब उनका आधुनिक नाम अगर इन किताबों में प्रयोग किया जाता तो वो अच्छा भी नहीं लगता, भद्दा सा लगता। इसीलिए उस समय के नामों या शब्दों का चयन किया गया है इसमें प्रयोग करने के लिए, ताकि उस समय का एक टच, एक एंशिएंट हिस्ट्री की तरह जो चीज़ें होनी चाहिए उसका एक टच मिल सके, तो उस तरह के शब्दों का प्रयोग किया गया है। तो अगर आपको वो शब्दों को समझने में कठिनाई होती है तो कोई बात नहीं, अगर आप सेंटेंस को दो तीन बार पढ़ेंगे, आप उसके अंदर की भावना को समझ पाएंगे, तो आपको एक्यूरेट तो नहीं लेकिन उस शब्द का मतलब समझ में आ जाएगा। तो ये जो आठ किताबें हैं ये पूरी mahabharata को कवर करती हैं। ये जो कहानी शुरू होती है, जो इसका पहला पार्ट है बंधन, वहाँ से शुरू होती है, जिसमें शांतनु जो कि राजा हैं और उनके जो बेटे हैं देवव्रत, जो कि बाद में भीष्म या फिर भीष्म पितामह के नाम से जाने जाते हैं। वहाँ से शुरू होती है कि देवव्रत अपने पिता शांतनु से मिलने आए हैं क्योंकि उनकी तबीयत खराब है। और उसके बाद कहानी धीरे-धीरे आगे बढ़ती है। तो मैं शॉर्ट में आपको बताता चलता हूँ कि कहानी में क्या है, पूरी कहानी नहीं बताऊँगा। देवव्रत अप-, देवव्रत अपने पिता से मिलते हैं और उसके बाद उनकी तबीयत जो बिगड़ी हुई है उसके बारे में हालचाल लेते हैं। फिर उनको पता चलता है कि आ, उनके पिता किसी से विवाह करना चाहते हैं। एक सत्यवती नाम की स्त्री है आ, जिसको मत्स्यगंधा के नाम से भी जानते हैं। तो वो कहते हैं कि कोई बात नहीं पिताजी, मैं आपके लिए प्रयास करूंगा, मैं आपको वचन देता हूं कि आपका विवाह उस स्त्री से कराऊंगा। तो सत्यवती से शांतनु का विवाह होता है, उनके बाद उनकी संतानें होती हैं और फिर कहानी धीरे-धीरे आगे बढ़ती है। ठीक है, अब मैं आपको सारे कैरेक्टर बताऊं कि भाई सत्यवती और शांतनु के दो पुत्र होते हैं, जिसमें एक होता है चित्रांगद और दूसरा होता है विचित्रवीर्य। ठीक है, फिर उसके बाद ये पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ते हैं। इनकी आ, संतानें तो नहीं हो पाती हैं क्योंकि आ, दोनों की ही मृत्यु हो जाती है, एक का वध कर दिया जाता है, एक बीमारी से मर जाता है। तो नियोग के द्वारा आ, जो द्वैपायन ऋषि हैं या वेदव्यास हैं, उनके नियोग के द्वारा जो अंबिका और अंबालिका जो कि विचित्रवीर की पत्नियां थीं, उनसे दो पुत्र होते हैं, धृतराष्ट्र और पांडु। जब ये पुत्र होते हैं धृतराष्ट्र और पांडु, वहाँ से एक आम आदमी को ये कथा समझ में आने लगती है, क्योंकि धृतराष्ट्र का जो कैरेक्टर है उसके बारे में आम जनमानस को भले ही किंवदंतियाँ हैं लेकिन कुछ चीज़ें पता हैं। ठीक है, आपने कहावतें भी सुनी होंगी कि धृतराष्ट्र मत बनो, धृतराष्ट्र की तरह पुत्र मोह में अंधे मत हो जाओ। तो जैसे ही आपको दिखता है कि पांडु और धृतराष्ट्र का जन्म हुआ है और साथ ही साथ एक और घटना घटती है जिसके द्वारा विदुर का जन्म होता है, तो वो सब आप इसमें देख सकते हो। फिर धीरे-धीरे ये कथा आगे बढ़ती रहती है और भीष्म जो है अपनी जो प्रतिज्ञाएं हैं, दो बड़ी-बड़ी प्रतिज्ञाएं हैं, वो ले चुके हैं कि वो कभी विवाह नहीं करेंगे या फिर दूसरी कि वो किसी भी तरह के पद पर नहीं रहेंगे, किसी भी तरह का उन्हें धन संपत्ति या राज्य नहीं चाहिए, तो उनका नाम जो है बदलकर भीष्म कर दिया जाता है। और फिर जैसे-जैसे उनके आगे के वंश बढ़ते रहते हैं वैसे-वैसे वो पितामह हो जाते हैं और फिर अंत तक पितामह ही रहते हैं जब तक कि उनकी मृत्यु नहीं हो जाती है। तो अभी मृत्यु तक मैंने आपको देवव्रत या भीष्म की बात बताई है, लेकिन इसके बीच में बहुत सारी घटनाएं घटती हैं, कई सारे विवाह होते हैं और इसमें आपको जितने भी कैरेक्टर देखने के लिए मिलते हैं उन सब के मन में क्या चल रहा है वो सारे के सारे विचार किताब में लिखे गए हैं बाकायदा। तो आपको उनके मन की बातें, उनका अंतर्द्वंद की हर कैरेक्टर सही और गलत के बीच में आत्ममंथन कर रहा है। इससे मुझे ये सीख मिली कि कभी भी कोई भी डिसीज़न लेने से पहले, कुछ भी कहने से पहले, किसी से कुछ डिस्कस करने से पहले खुद के अंदर सेल्फ एनालिसिस कर लेना चाहिए, आत्मचिंतन कर लेना चाहिए कि आप जो करने जा रहे हैं कि वो सही है या गलत है। और इसमें हर कैरेक्टर जो भी कुछ कहता है, करता है, उसके बारे में विचार करता है, मल्टी डायमेंशनल बहुआयामी तरीके से चीज़ों को सोचता है। ये मुझे एक नई चीज़ सीखी मैंने इस पुस्तक को पढ़ने के बाद। उसके अलावा यहाँ पर पांडु जो हैं वो विमुख हो जाते हैं अपने राज्य से, उसके बाद जंगल में जाते हैं, कुंती से उनका विवाह होता है, then Madri से उनका विवाह होता है, पांच पुत्र होते हैं और वो भी कहे तो Pandav जाते हैं क्योंकि पांडु के पुत्र हैं, लेकिन वो नियोग से होते हैं। पांच पुत्र आपको बता दूं, युधिष्ठिर, आपके भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव, जिनको आगे चल के Pandav कहा जाता है। माद्री, पांडु जो है वो बीमारी से मर जाते हैं, माद्री उनके साथ सती हो जाती हैं और कुंती ही इन पांचों पुत्रों का पालन पोषण करती हैं। उसके बाद वापस आते हैं ये अपने राज्य में, तो फिर तब तक धृतराष्ट्र राज्य संभाल चुके होते हैं। अ, अ, अगर देखा जाए तो वो एक तरह से कार्यवाहक होते हैं, पांडु की जगह पर कार्य संभाल रहे होते हैं, लेकिन उनकी हटने की कोई इच्छा नहीं होती है। उनकी लालसाएं जो हैं वो बढ़ती जाती हैं, उनकी आकांक्षाएं बढ़ती जाती हैं और उनके पुत्र भी कोई बहुत ज़्यादा संस्कारी नहीं होते। फिर इसके अंदर pandavas का तो आगमन हो ही गया है, उनके चरित्रों का आगमन हो ही गया है, और साथ ही साथ क्योंकि Pandav एक तरह से नायक हैं पूरे mahabharata के, और दूसरी तरफ अगर एक तरफ नायक है तो दूसरी तरफ खलनायक का होना बहुत ज़रूरी है। तो खलनायक के तौर पे भी आपको दुर्योधन और दुशासन और शकुनी देखने के लिए मिलते हैं, और साथ ही साथ एक ग्रे शेड लिए होते हैं आपके कर्ण और अश्वत्थामा के कैरेक्टर। तो इतने सारे कैरेक्टर हैं, इनको याद रखना भी मुश्किल है। तो आपको बहुत ही ध्यान से, कंसंट्रेशन के साथ, बिना इधर उधर भटके इन किताबों को पढ़ना है, क्योंकि आपने जहाँ पे एक कैरेक्टर, दो कैरेक्टर मिस किए, वहाँ आप कहानी को छोड़ देंगे। आगे आप हो सकता है अपनी सुनी हुई चीज़ों से कनेक्ट कर ले जाएं, लेकिन अगर आप किताब को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे तभी आप समझ पाएंगे कि ये क्या हो रहा है, क्योंकि चरित्र बहुत सारे हैं। तो कई सारे विवाह होते हैं, फिर Pandav पढ़ने के लिए जाते हैं द्रोणा, पहले तो वो कृपाचार्य के पास पढ़ने जाते हैं और दुर्योधन भी उन्हीं के पास पढ़ते हैं, दुशासन भी उन्हीं के पास पढ़ते हैं, लेकिन फिर बाद में एक नया एपिसोड आ जाता है जिसके अंदर पांचाल नरेश और द्रोणाचार्य के बीच का टसल दिखाया गया है, दिखाया गया मतलब लिखा गया है।
और उसके बाद जो द्रोणाचार्य हैं वो अपने गुरुकुल की स्थापना करते हैं और फिर राज परिवार के पुत्रों को पढ़ाते हैं। और फिर द्रोणाचार्य और अर्जुन के बारे में आप जानते हैं कि अर्जुन उनके प्रिय शिष्य हैं। फिर उसके बाद राज्य की लड़ाई शुरू होती है, जो कि हक है कि युधिष्ठिर को राज्य मिले, क्योंकि पांडु के पुत्र युधिष्ठिर हैं और राजा पांडु बने थे, तो युधिष्ठिर को मिलना चाहिए। लेकिन दुर्योधन ये बिल्कुल भी होने देना नहीं चाहता है। और साथ ही साथ जो दुर्योधन के पिता हैं धृतराष्ट्र, वो भी ये बिल्कुल भी होने देना नहीं चाहते। इसके लिए वो कई तरह के तिगड़म लगाते हैं। आपने सुना होगा कि द्रौपदी का चीरहरण और फिर जुआ खेल कर हरा देते हैं पांडवों को। पांडवों को अपना राज्य हारना पड़ता है, फिर वनवास के लिए जाना पड़ता है, अज्ञातवास के लिए जाना पड़ता है, भेष बदल कर रहना पड़ता है। अर्जुन तपस्या करने हिमालय में जाते हैं और वहाँ से बहुत सारे जो अस्त्र शस्त्र हैं वो देवताओं से लेकर आते हैं ताकि जो kaurav हैं उनको लड़ाया जा सके। मैं आपको बता दूं कि जो धृतराष्ट्र की तरफ के लोग हैं उनको kaurav कहा गया है और पांडु के पुत्रों को pandav कहा गया है। तो ये कहानी धीरे-धीरे आगे बढ़ती जाती है। बहुत सारे इंसिडेंट्स होते हैं, बहुत सारे डायलॉग्स हैं इसके अंदर जो कि दो चरित्रों के बीच में हो रहे हैं। और फिर एक हीरोइक एंट्री होती है हमारे प्यारे भगवान श्री कृष्ण की। और श्री कृष्ण के बारे में भी इसके अंदर अच्छा आप देखेंगे कि श्री कृष्ण को आपने अगर बी आर चोपड़ा की mahabharata में देखा है तो आप पाएंगे कि उसमें दिखाया गया है कई सारी दैवीय शक्तियों के साथ श्री कृष्ण को। लेकिन इसके अंदर यानी पुस्तक के अंदर जिस तरह से कृष्ण को दिखाया गया है कि जितनी बार कृष्ण कुछ ऐसा करते हैं कि वो दैवीय लगे, उतनी ही बार अर्जुन या किसी को भी ऐसा महसूस होता है जो भी ये सारी चीज़ें देखते हैं कि वो स्वप्न में थे और अब उनकी तंद्रा या निद्रा टूटी है और हकीकत में आ गए हैं। यानी कृष्ण को हकीकत में ऐसा कुछ दैवीय करता हुआ नहीं लिखा गया है इसके अंदर। तो ये भी एक नई चीज़ मुझे पता चली, क्योंकि जो mahabharata बी आर चोपड़ा जी ने दिखाई है उसमें तो आपको विराट रूप भी देखने के लिए मिलता है, बहुत सारी शक्तियाँ देखने के लिए मिलती हैं श्री कृष्ण की। तो वो सारी चीज़ें इसमें दिखाई गई हैं, लिखी गई हैं कि वो ऐसी हैं कि जो भी उनसे रूबरू हो रहा है उसको ऐसा लग रहा है कि वो निद्रा में था, स्वप्न देख रहा था, अब उसका स्वप्न टूटा है, हो सकता है कि उसने झूठ देखा हो। तो ये सारी भी चीज़ें हैं। और कहानी धीरे-धीरे आगे बढ़ती है। अर्जुन का और सारे पांडवों का, इवन धृतराष्ट्र के पुत्रों का भी विवाह होता है। धृतराष्ट्र के सौ, सौ पुत्र हैं, लेकिन दो मेन कैरेक्टर हैं, दो मेन, एक है दुर्योधन, एक है दुशासन। तो कहानी धीरे-धीरे आगे बढ़ती है और फिर mahabharata का युद्ध होता है। और mahabharata का युद्ध यानी कि आखिरी की जो तीन किताबें हैं, छः सात आठ, छः के बाद से mahabharata के युद्ध की जो रूपरेखा है वो तैयार हो जाती है। तो mahabharata का जब युद्ध होता है तो दो टीमें बनती हैं, एक kaurav की तरफ से और उनके सपोर्टर्स की टीम, और दूसरे या सेना आप कह सकते हो, और दूसरा है आपका Pandav और उनके जितने भी साथी या मित्रों की जो सेनाएं हैं वो। तो पूरी प्लानिंग की जाती है और फिर उसके बाद युद्ध होता है। और एक एक मतलब जितना भी फाइट सीक्वेंस है, जितना भी तीरों के साथ, बाणों के साथ, गदा के साथ युद्ध किया गया है, जैसे कि फिल्मों में दिखाते हैं कि एक मुक्का मारा तो यहाँ गिरा और फिर दूसरा मुक्का मारा तो वहाँ गिरा, ऐसे ही एक एक घूंसे का, एक एक गदे का, एक एक तीर का हिसाब किताब बहुत ही डिटेलिंग के साथ लिखा गया है। तो कभी-कभी आपको वो लग सकता है कि इतना डिटेल की क्या ज़रूरत थी, थोड़ा शॉर्ट में भी कर सकते थे। आ, ये सारी चीज़ें पढ़ लेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि ये ज़रूरी था, कि ऐसा लिखा जाना चाहिए था, ताकि ये सारी चीज़ें आसानी से और डिटेल में, मतलब कोई भी चीज़ अधूरी क्यों समझे, अगर हम डिटेल में समझ सकते हैं तो डिटेल में समझें। तो एक एक चीज़ लिखी गई है इसके अंदर। और फिर आखिरी में दुर्योधन का वध होता है, वो सीक्वेंस इसके अंदर है। फिर उसके बाद इसके अंदर एक और चीज़ भी पता चली मुझे, मुझे अभी तक पता था कि आ, जो बलराम है और krishna है, इन दोनों के बीच में बहुत प्यार है, जो कि है भी, बलराम krishna की बात मानते भी हैं। लेकिन यहाँ पे मुझे एक नई बात पता चली कि बलराम चाहते थे कि वो दुर्योधन की तरफ रहें, यानी कि kaurav की सेना में रहें, और krishna तो क्योंकि अर्जुन के मित्र थे ही, तो वो अर्जुन की तरफ रहने वाले थे। तो यानी कि दो भाई दो अलग-अलग तरफ थे, दुश्मन सेनाओं की तरह लड़ने वाले थे। लेकिन बाद में कुछ ऐसा होता है कि बलराम को युद्ध से दूर रहना पड़ता है और फिर सिर्फ krishna pandavas की तरफ से लड़ते हैं। तो इस तरह से pandav जीत जाते हैं, वापस आते हैं, अपना राज्य हासिल करते हैं और यहाँ पर कथा खत्म हो जाती है। इसको पढ़ने के बाद आपको लगेगा कि आपने कुछ नया सीखा, कुछ हासिल किया। रामायण या mahabharata देखने के बाद आप जो विजुअल देखते हो वो आपको याद रह जाते हैं, ठीक है, और फिर वो धीरे-धीरे धुंधले होते जाते हैं। लेकिन एक बार आप बहुत ही डिटेल के साथ इन किताबों को पढ़ लोगे, जैसे कि मुझे अब सारे चरित्रों के, लगभग सारे चरित्रों के नाम याद हो गए हैं इसके अंदर, और कौन कैसा था, किसने क्या किया था, किसने क्या कहा था, एवरीथिंग मुझे सब कुछ लगभग याद हो गया है। हो सकता है कुछ छूट भी गया हो एक दो परसेंट, अब हंड्रेड परसेंट तो नहीं हो सकता, लेकिन ये किताब पढ़नी ज़रूरी है। विद्यार्थियों को खासकर पढ़नी चाहिए, टीनेजर्स को खासकर पढ़नी चाहिए। बाकी जो बुज़ुर्गवार हैं वो चाहें तो पढ़ें, बुज़ुर्गवार जो बहुत ज़्यादा धार्मिक हो जाते हैं वो पढ़ ही लेते हैं रामायण mahabharata, उनका मन जो है इसी में लगता है। तो इस तरह की ये पुस्तकें हैं जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी हैं। I strongly recommend to every student कि आप पढ़ो।
ठीक है, मैंने पढ़ ली हैं और पढ़ने के बाद आप मुझे बताओ। और अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हो सिर्फ ये समीक्षा देखने के लिए तो भी आप मुझे बताओ कि आपने अगर पढ़ ली है ये किताब तो आपको इस किताब के बारे में पढ़ के कैसा लगा, आपने क्या अर्जित किया, क्या नहीं अर्जित किया, अपने सारे फीडबैक आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा किसी नए वीडियो में, और इस तरह की नॉलेजेबल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, लाइक करें या डिसलाइक करें, कुछ भी करें लेकिन करके ज़रूर जाएं।